नमस्कार, आप देख रहे हैं Self Made Tutorial. आज आप देखेंगे UGC NET JRF previous year question paper. जो लेक्चर सीरीज UGC NET/JRF के लिए जो चलाया जा रहा है, जिसमें हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर यानी विगत वर्षों के प्रश्न पत्र लेकर आपके लिए आ रहे हैं 2006 से 2011 तक, उस सीरीज का आज लास्ट वीडियो है, क्योंकि हमने ancient Indian history, medieval Indian history और मॉडर्न हिस्ट्री, इंडियन हिस्ट्री और साथ ही विश्व इतिहास के जो इम्पोर्टेंट, अ, जो टॉपिक है उसका हमने प्रीवियस ईयर में, अ, में किस तरह के क्वेश्चन इन टॉपिकों से पूछे गए हैं वो हमने अपने चैनल पे अपलोड कर दिया है। और ये लास्ट वीडियो है जिस, इसका शीर्षक है या ये का इसका टाइटल है विश्व इतिहास शोध एवं विचार। इसके, इस टॉपिक से किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, पूछे गए हैं विगत वर्षों में, उसकी चर्चा हम यहाँ पे करेंगे और देखेंगे। ओके, उसके बाद से ये कंप्लीट होने के बाद जैसे कि 2006 से 2011 तक के प्रीवियस ईयर में किस तरह से चैप्टर वाइज क्वेश्चन पूछे गए हैं UGC NET/JRF subject history से, वो इसमें आप वीडियो में देख सकते हैं। प्लेलिस्ट बना हुआ है, प्लेलिस्ट में जाकर टोटल वीडियो को आप एक साथ देख सकते हैं। अब नए सीरीज, सीरीज UGC NET/JRF की तैयारी के लिए एक नया सीरीज चलाया जाएगा जिसमें आप सिलेबस वाइज, जैसे कि UGC NET history का जो सिलेबस है यूनिट 1, यूनिट 2, इस तरह पूरे 10 सिलेबस है, दस सिलेबस सॉरी दस यूनिट है, यूनिट है, अ, हिस्ट्री के सिलेबस में, तो उन यूनिट को कवर किया जाएगा। क्योंकि मेरे चैनल पे तो बहुत सारे डिस्क्रिप्टिव, अ, टॉपिक डाला गया है जिसे नोट्स तैयार कर सकते हैं, लेकिन मेरे UGC NET की तैयारी के लिए मैं डिस्क्रिप्टिव नहीं डालूंगी। ऐसा जो ट्रिक वाइज हो और साथ ही जो पॉइंट छोटा-छोटा भी पॉइंट जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, इस तरह से तैयार कराया जाएगा। तो इसीलिए इस वीडियो के बाद आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि एक नया सीरीज स्टार्ट होगा अगले आने वाले एग्जाम के लिए। चलिए आज स्टार्ट करते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन paper. Topic है विश्व इतिहास शोध एवं विचार। तो जैसे दिसंबर 2010 में पूछा गया जो क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन, विश्वव्यापी मंदी 1929 से उत्पन्न आर्थिक संकट का सामना किस नीति को अपनाकर किया गया? यानी विश्वव्यापी मंदी प्रथम विश्व युद्ध के बाद जब पूरे विश्व में एक आर्थिक मंदी छाई, उस समय एक नई प्रकार की नीति अपनाई गई आर्थिक संकट से निपटने के लिए। वो नीति थी, कौन सी थी? न्यू डील नीति। एक का आंसर क्या होगा? सी, न्यू डील नीति।
क्वेश्चन नंबर टू, किस मानववादियों के राजकुमार के रूप में जाना जाता था? किसे किसे मानववादियों के राजकुमार के रूप में जाना जाता था? आंसर होगा इरेसैमस। इरेसैम्स इरेसम्स मतलब ये जिन्होंने लिखा था इरेसैम्स ने प्रेज ऑफ फॉली, जिन्होंने सबसे पहले चर्च पर व्यंग किया और मूर्खों की प्रशंसा नाम की एक पुस्तक लिखी, जिनमें प्राचीन कैथोलिक धर्म पर इन्होंने आवाज़ उठाया और रूढ़िवादिता और अराजकता, अव्यवस्था, धर्म में अव्यवस्था को दूर किया। साथ ही धर्म सुधार आंदोलन में इनकी प्रमुख भूमिका थी, जो आगे चल के इन्हीं के कदमों पर आगे बढ़ते हुए मार्टिन लूथर किंग ने काम किया। क्वेश्चन नंबर थ्री, कौन देश सोलहवीं शताब्दी में एक राष्ट्र राज्य के रूप में विकसित नहीं हो सका? आंसर होगा स्पेन, आंसर डी है। Question number four, question number four में ये सुमेलित करना है सूची वन को सूची टू से। जैसे नेपोलियन बोनापार्ट, जॉ जैक रूसो, क्रोसी, मादमा रोला। तो इसमें आंसर होगा बी। बी मतलब ए का फोर। मैं क्रांति का पुत्र हूँ, किसने कहा था? नेपोलियन बोनापार्ट ने। जा जैक रूसो ने क्या कहा था? मनुष्य स्वतंत्र पैदा हुआ है किंतु हर जगह जंजीरों से बंधा हुआ है। किसने लिखा? रूसो ने। क्रोसी, क्रोसी ने कहा है समस्त इतिहास समकालीन इतिहास है। मादम रोला, मादम रोला ने कहा कि स्वतंत्रता तुम्हारे नाम से क्या अपराध के लिए जाते हैं। स्वतंत्रता तुम्हारे नाम से क्या अपराध, स्वतंत्रता तुम्हारे नाम से क्या अपराध किए जाते हैं, ये उन्होंने कहा। तो ये आप अच्छे से याद कर सकते हैं। इस तरह के क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। जब आप प्रश्न पत्र हल कर रहे होते हैं हिस्ट्री सब्जेक्ट का पेपर टू, तो उस समय जब आप लास्ट में जाइएगा तो लास्ट में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं विश्व इतिहास से, शोध एवं विचारों से, तो यही सब क्वेश्चन होते हैं। ओके, तो आप इसको ध्यान से ज़रूर पढ़ें। जून 2010 में पूछा गया क्वेश्चन नंबर फाइव आप देखिए, किसे मानववाद का जनक कहा जाता था? पेट्रॉक। इटली का रहने वाला पेट्रॉक को मानववाद का जनक कहा जाता था, यानी कि इन्होंने मानववाद का जनक यानी फादर ऑफ ह्यूमैनिटिज्म कहा जाएगा, क्योंकि उसने कहा था कि दुनिया में ऐसे ही काम होना चाहिए जो मानव के हित में हो। क्वेश्चन नंबर सिक्स, लॉर्ड को मिल, शराब की भट्टी, बेकरी का उपयोग करने के लिए जो शुल्क अदा किया जाता था उसे कहते थे करवी।
क्वेश्चन नंबर सेवन, समान इच्छा के सिद्धांत को प्रस्तुत किया था किसने? समान इच्छा यानी जनरल will, general desire या जनरल विल भी कह सकते हैं। किसने कहा था? सिद्धांत को प्रस्तुत किया था रूसो ने। रूसो की दो पुस्तक आती है, एक समान इच्छा और एक सोशल कॉन्टैक्ट, सामाजिक संविदा। क्वेश्चन नंबर एट, एट में भी दिया हुआ है, पुस्तक का नाम दिया हुआ है और राइटर का नाम है, इसे मिलान करना है। जैसे इरेसमस, मैकियावेली, टॉमस मोर, दांते। तो इरेसमस की पुस्तक प्रेज ऑफ फॉली यानी मूर्खों की प्रशंसा, मैकियावेली की द प्रिंस, ठीक है, टॉमस मोर की पुस्तक यूटोपिया, दांते की पुस्तक डिवाइन कॉमेडी। ओके, तो ये रहा क्वेश्चन नंबर एट का आंसर हो जाएगा डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, नाइन में ये क्वेश्चन जून 2009 में पूछा गया है, किसने कहा कि वाणिज्य समस्त राज्यों के मध्य बुद्धि, बुद्धिमत्ता एवं ऊर्जा का एक सतत संघर्ष है? वाणिज्य यानी वाणिज्य व्यापार किसने कहा था? जॉन बैप, जॉन बैप्टिस्ट कोलबेयर ने कहा था। व्हाइट मैन्स का भार सिद्धांत था क्या? व्हाइट मैन्स का भार सिद्धांत था साम्राज्यवाद से संबंधित। क्वेश्चन नंबर अलेवन, प्रश्न पत्र संख्या, प्रश्न संख्या ग्यारह, नाजी सोवियत संधि पर हस्ताक्षर किस वर्ष में किए गए थे? तो 1939 यानी उन्नीस सौ उनचालीस में किया गया था। प्रश्न बारह, कौन सा देश इंग्लैंड एवं फ्रांस के साथ 1940 के दशक में औपनिवेशिक मुद्दों पर सहमत था? रूस। कौन सा देश इंग्लैंड और फ्रांस के साथ 1940 के दशक में औपनिवेशिक मुद्दों पर सहमत था? तो आंसर होगा बी यानी रूस। निम्नलिखित में से कौन सा गैर कॉमनवेल्थ देश है? म्यांमार। म्यांमार जो है गैर कॉमनवेल्थ देश है। शोध एक अध्ययनशील खोज है। शोध एक अध्ययनशील खोज है, पहचान, सामग्री खोज नहीं, तथ्य परक, तथ्य परक एक अध्ययनशील खोज है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्नलिखित में से कौन सामाजिक विज्ञान शोध में मूल्य निर्णय के प्रवेश के विरोध में चिंतित था? टी डब्ल्यू हचिसन। इसका आंसर होगा ए। अब देखते हैं जून 2008 में जो क्वेश्चन पूछा हुआ है, जैसे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन यानी सोलह, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान किसने कहा था मैं राजा का प्रथम मंत्री नहीं बना हूं कि ब्रिटिश साम्राज्य के समापन की अध्यक्षता करूं? किसने कहा था? विंस्टन चर्चिल ने कहा था। क्वेश्चन नंबर सत्रह, प्रथम समाजवादी समूह कहाँ बना था? प्रथम समाजवादी समूह बना था रूस में। आंसर होगा बी।
क्वेश्चन नंबर 18, साम्राज्यवाद की सर्वाधिक सुस्पष्ट अभिव्यक्ति क्या थी? साम्राज्यवाद की सर्वाधिक सुस्पष्ट अभिव्यक्ति थी उपनिवेश। यानी कि यदि आप साम्राज्य के विस्तार करना चाहते हैं, साम्राज्य का विस्तार मतलब होता है कि जब कोई मजबूत देश जिस किसी कमजोर देश पर अपनी सत्ता स्थापित करता है, वहाँ अपने व्यापार व्यवसाय स्थापित करता है, धीरे धीरे वहाँ की शासन प्रशासन पर अधिकार कर लेता है, तो इसको कहते हैं साम्राज्यवादी विचार या साम्राज्यवादी देश। तो इस सुस्पष्ट अभिव्यक्ति क्या है? यानी कि उपनिवेश की स्थापना करना। व्यवहार को तर्क संगति के रूप में परिभाषित करने के लिए किसने सावधान किया था? तर्क संगति के रूप में परिभाषित करने के लिए वार्नर हॉसवाल्ड ने, वार्नर हॉसवाल्ड ने तर्क संगति के रूप परिभाषित करने के लिए सावधान किया था। क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर होगा सी। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 20, प्रश्न प्रश्न संख्या 20, imperialism is the highest stage of capitalism नामक पुस्तक किसने लिखी? एक बार फिर से सुन लीजिए। Imperialism is the highest stage of capitalism नाम की पुस्तक किसने लिखा? पी आई लेनिन ने लिखा, यानी लेनिन की पुस्तक है। रंग भेद यानी अपार्थाइड नीति को किसने अपनाया था? रंग भेद नीति को किसने अपनाया था? ग्रेट ब्रिटेन ने। क्वेश्चन नंबर 22, पुनर्जागरण कालीन चित्रों जिन्हें लास्ट सपर और मोनालिसा नाम से जाना जाता है, प्रसिद्ध कृतियां किसने बनाई थी? तो मोनालिसा और लास्ट सपर जो है, लास्ट सपर मतलब अंतिम भोज, और मोनालिसा की जो अद्भुत पेंटिंग है वो बनाया था लियोनार्डो दा विंची ने। ये भी इटली का ही रहने वाला था, बहुत बड़ा चित्रकार था। जून 2007 में जो क्वेश्चन पूछा गया है उसको हम एक बार देखते हैं। रेनेसा पुनर्जागरण काल में ग्रीक रोमन क्लासिकों के अध्ययन को जाना जाता है। रेनेसा के काल में, रेनेसा का मतलब होता है पुनर्जागरण। पुनर्जागरण का समय यानी कि हम विश्व में जो पुराने पंथी जो विचार थे या ये कहे कि समाज थे, उनमें जो नई विचार आया, उस उनमें जो जन चेतना में एक नई जागृति उत्पन्न की हुई, उसी को हम लोग पुनर्जागरण कहते हैं। पुनर्जागरण के काल में ग्रीको रोमन क्लासिकों के अध्ययन को जाना जाता है किस रूप में? मानववाद यानी ह्यूमनिज्म के रूप में, ह्यूमनिज्म। 24, क्वेश्चन नंबर 24, किसने कहा कि वाणिज्य एक लगातार युद्ध है, चतुर और क्षमता के लिए सभी राष्ट्रों के बीच में है? जॉन वेदा ने कहा था। आंसर होगा ए। क्वेश्चन नंबर 25, फ्रांस में कैल्विनवादियों को किस नाम से जाना जाता है? फ्रांस में कैल्विनवादियों को यूजेनोज, यूजेनोज के नाम से जाना जाता है।
प्रश्न संख्या 26 दिसंबर 2006 में जो क्वेश्चन पूछा गया है, जैसे बुर्जुआ वर्ग की आर्थिक शक्ति, विश्व का पश्चिमीकरण और दास प्रथा का पुनर्जीवित होना परिणाम थे वाणिज्य क्रांति की। बुर्जुआ वर्ग की आर्थिक शक्ति, विश्व का पश्चिमीकरण और दास प्रथा का पुनर्जीवित होना किसके परिणाम थे, किस क्रांति की? तो वाणिज्य क्रांति के परिणाम थे। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 27, इसे भी सुमेलित करना है, जैसे council of Trent, Adolf Hitler, Jean Jacques Rousseau, Benito Mussolini. तो इनकी जो पुस्तक है, उन्होंने कौन-कौन सी पुस्तकें लिखी है, बुक लिखी हैं, उनके बारे में है। जैसे council of Trent, council of Trent जो है काउंटर रिफॉर्मेशन इससे संबंधित है। एडोल्फ हिटलर, एडोल्फ हिटलर ने Führer, John Locke, Jean Jacques Rousseau, Jean Jacques Rousseau ने सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी दी थी। बेनितो मुसोलिनी, बेनितो मुसोलिनी ने ड्यूस से संबंधित है ये शब्द। अब हम देखेंगे जून 2006 में पूछा गया क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अनाल्स, अनाल्स स्कूल का प्रभावी लक्षण नहीं है? अंतर्विषयक अवधारणा, अंतर्विषयक अवधारणा जो है अनाल्स स्कूल का प्रभावी लक्षण नहीं है। निम्नलिखित में से किसने विचार रखा था कि इतिहास में कोई वास्तुपरकता नहीं हो सकती? वास्तुपरकता नहीं हो सकती किसने लिखा? अब ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं इसमें मिसलेनियस जा रहा है, क्योंकि एक तो विश्व इतिहास से भी आपने क्वेश्चन देखा, <clears throat> दूसरी आप देख रहे हैं कि ऐतिहासिक शोध या ऐतिहासिक शोध लेखन जो है उससे भी बहुत सारे क्वेश्चन इसमें, ये लास्ट है इसलिए थोड़ा सा मिसलेनियस आप क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी, थर्टी में है कि कौन गुटनिरपेक्ष आंदोलन से जुड़ा नहीं था। चलिए देख लेते हैं, Marshal Tito, Jawaharlal Nehru, Nelson Mandela, राष्ट्रपति सुकर्णो। तो इसमें नेल्सन मंडेला गुटनिरपेक्ष आंदोलन से नहीं जुड़ा था। क्वेश्चन नंबर 31, प्रोटेस्टेंट धर्म के को कानूनी मान्यता दी गई थी। <clears throat> प्रोटेस्टेंट धर्म को कानूनी मान्यता दी गई थी ऑक्सबर्ग की डाइट 1555 में। निम्नलिखित शासकों में से एक उदारवादी तानाशाही से जुड़ा नहीं था, कौन? एशिया के फ्रेडरिक द्वितीय, रूस के पीटर महान, फ्रांस के लुई चौदहवां, ऑस्ट्रिया के जोसेफ द्वितीय। कौन एक उदारवादी तानाशाही से जुड़ा नहीं था? तो आंसर होगा फ्रांस के लुई चौदहवें, ये उदारवादी तानाशाही से नहीं जुड़ा था। ओके, इसमें टोटल 32 है विश्व इतिहास है। अब इसमें एक दो तीन क्वेश्चन नीचे और देखेंगे जिसमें आप ऐतिहासिक शोध से एक दो टॉपिक जो पूछे गए हैं PREVIOUS YEAR में UGC NET/JRF history paper से, चलिए वो देखेंगे।
जैसे देखिए दिसंबर 2001 में, ग्यारह में सॉरी, पूछा गया क्वेश्चन, भारत की उत्तरी परिसीमा पर हिमालय स्थित है तथा इसकी दक्षिणी, पूर्वी और पश्चिमी परिसीमा मुक्त सागर से घिरी है। कारण इस प्रकार भारत दुनिया के अन्य भागों से कट गया है। बिल्कुल नहीं है, दुनिया के अन्य भागों से नहीं कटा, ये सही है लेकिन आर गलत है। क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित में से कौन सबाल्टर्न इतिहास लेखन से संबंधित है? सबाल्टर्न यानी उपाश्रयी, उपाश्रयी का मतलब होता है <clears throat> निम्न वर्ग का इतिहास, तो इससे कौन जुड़ा हुआ है? तो रंजीत गुहा जुड़े हुए हैं। अवलोकन प्रक्रिया में शोध को होना चाहिए किस तरह का? अवलोकन प्रक्रिया जब हम मूल्यांकन करते हैं, अवलोकन करते हैं, तो शोध किस तरह का होना चाहिए? सतत और दीर्घ स्थायी होना चाहिए। ओके, चलिए एक दो क्वेश्चन और है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। दिसंबर 2010 में किसने उपयोगितावाद के सिद्धांत को प्रतिपादित किया था? किसने उपयोगितावाद के सिद्धांत को प्रतिपादित किया था? जेरोमी बेंथम ने। ये टॉपिक आपका कहे तो बुक में आता है इतिहास लेखन में। जेरोमी बेंथम ने उपयोगितावाद के सिद्धांत को प्रतिपादित किया था। बहुमूल्य धातुवाद और अनुकूल व्यापार संतुलन मूल लक्षण थे किसके? बहुमूल्य धातुवाद और अनुकूल व्यापार संतुलन मुख्य लक्षण थे वाणिज्यवाद के। ओके, दिसंबर 2009 में जो क्वेश्चन पूछा है, जैसे कि इसमें सुमेलित करना है, अयस, एस, एरी, आयरन, यानी सब में सबको लोहा, इसका मतलब होता है लोहा, लेकिन ये किन किन शब्दों से जुड़ा हुआ है चलिए देख लेते हैं। अयस जो है, अयस मतलब लोहा होता है, इसको श्याम अयस भी कहा जाता है। श्याम अयस इसका लोहा होता है, इसका ये शब्द संस्कृत से जुड़ा हुआ है। उसके बाद एस, एस जुड़ा हुआ है लैटिन से। एरी, एरी है अवेस्ता से, अवेस्ता यानी कि पारसी धर्म होता है उसका जो अवेस्ता उसका ग्रंथ है, तो जिंदे अवेस्ता है उसमें लोहा को एरी कहा गया है। आयरन, आयरन शब्द जो है वो इंग्लिश वर्ड है। ओके, तो इस तरह से आप देख लीजिए किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं ये, ये UGC NET subject history के प्रश्न पत्र दो में, जिसमें सब अपने सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सबसे लास्ट में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो यही लास्ट के जो पूछे गए क्वेश्चन हैं, इसमें अगर आप इसको देख लेते हैं तो आपका लास्ट का बहुत सारा क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है। लास्ट में जो पूछा जाता है वो विश्व इतिहास रहता है, साथ ही इतिहास लेखन या शोध विचार जो होते हैं उससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ओके, तो आज इसी के साथ जो UGC NET का जो सीरीज स्टार्ट हुआ था प्रीवियस ईयर का समाप्त होता है एक नए सीरीज के साथ। अगले एग्जाम को ध्यान में रखते हुए स्टार्ट करेंगे वीडियो। आप जल्द से जल्द चैनल से जुड़ जाएं, क्योंकि ये जो क्लास होने वाला है वो बहुत ही कमाल का होने वाला है, क्योंकि मैं इसमें टिपिकल रूप से जो जैसे कि स्टार्ट करते हैं पूरे चैप्टर को कंप्लीट करते हैं, चैप्टर को शुरू से पढ़ाते हैं। मुझे पता है कि आपको बहुत सारी जानकारियाँ पहले से है, तो मैं वो नहीं पढ़ाऊँगी जो आपको पता है। मुझे पता है कि आपको क्या नहीं पता है, फिर अब वही चीज़ को मैं टच करूँगी। ओके, तो इस तरह से वीडियो को देखते रहें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों के बीच शेयर करें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें, और इसलिए भी सब्सक्राइब कर लें क्योंकि एक नए सिरे से UGC NET HISTORY की तैयारी कराई जाएगी इस चैनल पे, वो भी ट्रिक की रूप से और साथ ही ऑब्जेक्टिव रूप से भी। ओके, तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आपको शुभ रात्रि, धन्यवाद।